Hello everyone, welcome back to our channel yashsir's Charismatic Chemistry. आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। सो लास्ट टाइम हमने छोड़ा था कि कैसे कैसे हाइपर ब्लड टेंशन और हाइपो ब्लड टेंशन होता रहता है। तो आज हम देखेंगे कि कैसे इसे मेजर किया जाता है, how to measure blood pressure. तो वही पहला टॉपिक है हमारा। So measurement of blood pressure. Blood pressure is measured with the help of an instrument called as a sphygmomanometer. Sphygmomanometer तो उसको आप देख सकते हो नीचे एक प्रेशर स्केल है, ये आपका एक प्रेशर स्केल है और ये stethoscope है। दो चीज़ें मिलके काम में आती हैं। The instrument, the instrument consist of an inflatable rubber bag cuff covered by a cotton cloth. मतलब क्या, यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है ये कॉटन क्लॉथ से जो कवर हुआ था, अपनी लाइफ में भी आप लोग कभी ना कभी कहीं ना कहीं देखे ही होंगे। सो ये इन्फ्लेट हो सकता है, इसके अंदर हवा भरी जा सकती है। और ये किससे कवर होता है, कॉटन से। और इसको हम कहाँ बांधते हैं, अगर ये आपका ये आर्म है तो यहाँ पे जनरली इस रीजन में इसे बांध दिया जाता है, टाई अप किया जाता है। It is connected with the help of a tube to a mercury manometer. Manometer pressure measure करने के लिए to one end and a rubber bulb on the other side. तो एक साइड किससे कनेक्टेड रहता है वो यहाँ पे देखिए, एक साइड कनेक्टेड है हमारे मैनोमीटर से और दूसरी साइड कनेक्टेड है ये बल्ब से। प्रेशर जहाँ से हवा भरी जाएगी ये इन्फ्लेट होगा और यहाँ पे अपने को प्रेशर दिखना शुरू हो जाएगा। The instrument is placed at the level of heart. जो लेवल पे हार्ट है उसी लेवल पे रखते हैं हम लोग, ठीक है। अगर ये आपकी बॉडी सुनने सोने पर रहेगी, आपका हार्ट यहाँ पे है इस पोजीशन में, तो इसे आपके बाजू में एकदम पैरेलली रख दिया जाएगा, ठीक है। And the cuff is tightly wrapped around the arm. तो ये जो कफ है जिसे हम क्या बोल रहे हैं, जो कॉटन क्लॉथ लाइक स्ट्रक्चर है, the cuff is inflated till the brachial artery. Brachial मतलब आपके हाथों की artery is block due to external pressure. अब इसको आपके हाम आर्म्स के इधर टाई अप कर दिया हमने, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये आर्म्स के यहाँ टाई अप कर दिया है। अब इसमें ये बल्ब के थ्रू हम हवा भरते जाएंगे, तो इसे करते आएंगे तो ये क्या करेगा, ये जो आपके यहाँ पे कलर चेंज करके बताता हूँ, इस तरह से वेन्स जा रही होंगी और आर्टरीज जा रही होंगी, उनको क्या करता है, कंप्लीटली ब्लॉक कर देता है यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र होने को। तो इतने प्रेशर तक इसमें हवा भरते रहते हैं। तो आप किसके थ्रू भरते हो, इसके थ्रू। अभी then the pressure in the cuff is slowly lowered till the first pulsating sound is heard. अब क्या करते हैं, एक नॉब रहता है, नॉब को घुमाते हैं डॉक्टर। यहाँ पे देखिए ये नॉब है, एक सेकेंड, ये देखिए एक नॉब है जिसे डॉक्टर्स घुमाते हैं और क्या करते हैं, प्रेशर रिलीज करते रहते हैं, यहाँ से डिक्रीज करते रहते हैं। और डिक्रीज करते हुए समझिए अगर 220 200 पे रखें, 220 200 पे, तो इसे आवाज़ एकदम नहीं रहेगी क्योंकि वहाँ पे कोई भी ब्लड पास ही नहीं हो रहा है तो आवाज़ नहीं आएगी। तो इसे लोअर करते रहते स्लोली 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 स्लोली, तो इसे समझिए आपका 150 पे आपका आवाज़ साउंड आया कि धप करके एक साउंड आ गया। तो ये साउंड वो लोग मेजर कर लेते हैं कि पहला साउंड कब आया डिक्रीज करते वक्त। At this moment pressure indicated in the manometer is systolic pressure. Systole मतलब क्या होता है, contraction. Sounds heard during the measurement of the blood pressure are called as the Korotkoff sound. ठीक है, कोरोटकॉफ और Korotkoff sound. Pressure in the cuff is further lowered till any pulsating sound cannot be heard due to smooth blood flow. And at this moment, the pl-, blood pressure indicated in the manometer is diastolic pressure, that is relaxation. The optimal blood pressure कहाँ पे रहता है, 120 to 80 पे रहता है इसी के। चलिए एक बार आपको डायग्राम के थ्रू समझा देता हूँ कि इसमें देखिए, इसमें ये जो मेजरमेंट का एक बॉक्स होता है, ऐसे प्रेशर का मेंटेन करके रखते हैं यहाँ पे, आप लोग देखे होंगे। अब इसमें क्या करते हैं, बाहर से जो मैं प्रेशर ये इससे दे रहा हूँ, ये नॉ बल्ब लाइक स्ट्रक्चर से, और यहाँ पे नॉब लगी रहती है जिससे मैं रिलीज करता हूँ। तो इसमें भरते हैं तो बाहर से प्रेशर, आपके आर्म्स के ऊपर वो पट्टा लपेटे रहता हूँ मैं, ये आपके आर्म्स हैं, यहाँ पे वो टाई अप किया गया है। तो इतना प्रेशर देता हूँ कि ये ब्लड का जो यहाँ पे आर्टरी है वो रुक जाए। अब क्या करता हूँ, धीरे धीरे नॉब को घुमाता हूँ, प्रेशर डिक्रीज होना शुरू हो जाता है। और जहाँ पे फर्स्ट साउंड आया वो डॉक्टर नोट कर लेता है कि ये आपका हाई पॉइंट है, systolic pressure है। अब क्या रहेगा, ये पल्सी क्यों आते हैं, क्योंकि आपका जो आर्टरी है अब वो उसमें ब्लड पंप होना शुरू हो गया है जोर जोर से, और वो क्या यहाँ पे कुछ था नहीं तो बहुत रश करके जाता है, तो इसलिए आपको साउंड सुनाता है। तो रश करते हुए जाता रहता है, जाता रहता है, जाता रहता है, जाता रहता है। उसके बाद क्या करता है वो, कि बंद जाए। क्यों? क्योंकि उसको अभी जो ब्लड है पूरा यहाँ तक पहुँच गया, हर एक पार्ट ऑफ उंगली तक पहुँच गया है। अब उसको इतनी रश करने की ज़रूरत नहीं है अगेंस्ट द प्रेशर जो मैंने अप्लाई किया था, एक्स्ट्रा बाहर से प्रेशर दिया था ना, तो वो उसको फट फट कुछ भी करके जाना चाहेगा। और जब नॉर्मल हो चुका है, यहाँ पे कुछ वो पट्टी का मतलब नहीं, मतलब नॉर्मल Blood Pressure हो चुका है एकदम, यहाँ पे सब ब्लड जा चुका है, तो यहाँ पे साउंड आना बंद हो जाएगा। और इसी का यूज़ करते हैं हम लोग हाई और अपना systolic pressure और diastolic pressure को पता करने के लिए। अगर आपका 120 और 80 के ऊपर आता है रेशियो तो आप हाई Blood Pressure के मरीज हो, और इससे लो आता है, सॉरी आप नहीं, मैं बोल रहा हूँ पेशेंट के लिए, अगर ए वन ट्वेंटी से 80 तक आता है, 80 60, तो पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम, या 90 से लेके 60 तक, तो pressure person is suffering from low Blood Pressure, low Blood Pressure, ये ध्यान रखना आपको। अब hypertension, persistently raised Blood Pressure higher than the normal is called as a hypertension. क्या होता रहता है, हमेशा प्रेशर जो रह रहा है ब्लड का आपका, अ, वेसल्स में, ब्लड वेसल्स में हमेशा ज़्यादा रह रहा है, नियरली 140 और 90, मतलब क्या जो 120 होना चाहिए था 140 पे है, और जो 80 होना चाहिए था वो 90 पे आ रहा है। सो इसका मतलब क्या, ये आपका हाइपरटेंशन है। And is called as a threshold of hypertension, and the 180 to 120 mm और higher readings are dangerous to the health, मतलब बहुत सीवियर हो चुका है। अब आपको पा-, फट से इसमें क्या देंगे, आपको सप्रेसर, सप्रेसेंट देंगे कि आपके Blood Pressure कम हो जाए, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो कितना ज़्यादा होगा, तो 180 वाला और ये 80 वाला 120 से ज़्यादा हो जाए तो डेंजरस हेल्थ में। It may damage the heart, brain and kidney, क्योंकि हार्ट के आपको दिक्कत तो है ही, वो तो सही है, लेकिन इसके अलावा और किस पे देगा, आपके ब्रेन और किडनी के ऊपर। कैसे? अब ब्रेन में भी, ब्रेन की नसें भी जो आपको मालूम है कि वहाँ पे भी पल्सेटिंग होती रहेगी, तो वो भी इतना सारा ब्लड का प्रेशर मेंटेन नहीं कर पाएँगे, और किडनी को उतना ब्लड फटफट फटफट पंप करना रहेगा, और वो उसके लिए नॉर्मल एक्टिविटी नहीं है, तो उसको, उसके ऊपर भी लोड गिरेगा ultimately. Under the condition of hypertension heart uses more energy for pumping, तो पंप करने के लिए उसे एनर्जी ज़्यादा चाहिए क्योंकि टेंशन ज़्यादा लग रहा है, विच कॉसेस एंजाइना पेक्टोरिस। ये बहुत बेकार डिजीज है, देखना इसके बारे में आगे पढ़ेंगे हम लोग। The chest pain due to lowered blood supply to the cardiac muscle, किसको म-, अ, ये ब्लड सप्लाई कम जा रहा है, ब्लड सप्लाई कम किसका हो गया, हार्ट का। आपके हार्ट को ब्लड नहीं सप्लाई हो रहा है, ये तो बॉडी को सबको दे रहा है, धक्का मार मार के दे रहा है सबको ब्लड, ये सबको दे रहा है, लेकिन ये इतना ज़्यादा काम कर रहा है और इसके पास खुद के लिए एनर्जी मिल नहीं रही है, खुद के लिए सफिशिएंट जितना तेज़ी से वर्क कर रहा है उतनी तेज़ी से एनर्जी खुद के लिए नहीं ले रहा है। एनर्जी इन द सेंस कैसे लेता है वो, खुद को ऑक्सीजन सप्लाई करके, तो वो खुद को ऑक्सीजन सप्लाई नहीं करवा पा रहा है, तो वो क्या बोलते हैं उसको, एंजाइना पेक्टोरिस।
And may lead to myocardial infarction. आपके हार्ट की जो ऑटोरिदमिंग है, ऑटोरिदमिंग उसको डिस्टर्ब कर देगा। There are more chances of brain haemorrhage, और इसके वजह से brain haemorrhage due to hypertension as arteries in the brain are less protected by surrounding tissue as compare to the other organs. तो आपको मालूम है, जैसे हमने बोला था वहाँ पे थिन रहती है बहुत वो। और ये सेक्शन हम लोग कब करेंगे, जब हम लोग नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे आपका। In kidney hypertension may cause kidney failure, क्योंकि वो इतना, ये किडनी क्या काम करता है, ब्लड एक्सक्रीशन का। अब इतना फटफट फटफट रीनल बोलते हैं ना कि उसको एक्सक्रीशन करने के लिए बहुत इतना एक्सपर्ट नहीं है वो, तो उसके ऊपर भी ओवरलोडिंग हो जाएगी काम की। सेम चीज़ उसके लिए भी न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाएगी, रिसोर्सेज की कमी हो जाएगी, और वो भी अल्टीमेटली रप्चर हो जाएगा अगर ये लॉन्ग टाइम तक हाइपरटेंशन चालू है। Long term in the sense क्या, आदमी बहुत सालों से इसी से सफ़र कर रहा है, तो डेली के जो बॉडी ऑर्गन पे मिशैप होते जा रहे हैं उससे वो ऑर्गन डैमेज जाएगा। या तो एक ही दिन में बहुत टाइम, कंटिन्यूस टाइम तक टेंशन रहा, हाई Blood Pressure रहा, तो आदमी के वो ऑर्गन्स को डैमेज करने के लिए कैपेबल है, ध्यान रखिए। अब कोरोनरी, और यहाँ पे अंजाइना पेक्टोरिस में आपको ध्यान रखना है, इस डिजीज में हार्ट फेलियर हो रहा है, लेकिन कैसे हार्ट एक तो ब्लड पंप कर रहा है, सबको देना चाह रहा है, लेकिन खुद ही ब्लड नहीं ले पा रहा है। और कौन देता है वो, कोरोनरी आर्टरी। अब coronary artery disease CAD, it is also known as atherosclerosis. क्या होता है इसमें, in this calcium, fat and cholesterol like और fibrous tissue gets deposited in the blood vessel supplying blood to the heart muscles, making the lumen narrow. इसमें क्या हुआ, आपका हार्ट था, हार्ट के पीछे मालूम बैक साइड में ऐसे पतली पतली सी आर्टरीज रहती हैं, अब इनको बड़ा कर दें तो इस तरह से, तो यहाँ पे कैल्शियम के डिपोजिशन, कुछ यहाँ पे फाइब्रस, कुछ फैट के, कुछ कोलेस्ट्रॉल के डिपोजिशन ऐसे हो जाते हैं। तो क्या होता है, ब्लड सप्लाई करने को बॉडी को दिक्कत हो जाता है, तो खुद हार्ट ले नहीं पाता ब्लड, इसलिए उसे इसके वजह से कौन सी डिजीज होने के चांसेस है, एंजाइना पेक्टोरिस भी। तो चलते हैं एंजाइना पेक्टोरिस देखिए, it is a pain in the chest resulting. अब इसके सिम्टम देखेंगे हम लोग क्या होता है इसमें। It is a pain in the chest resulting from a reduction in the, अब आप तो ये लोग को, आप लोग को इतना समझ चुका है कि ये ब्लड सप्लाई कम कहाँ हो रहा है, हमारे हार्ट को नहीं पहुंच पा रहा है, to the cardiac tissue because of atherosclerosis और आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस में क्या होता है, आपकी जो ये ब्लड वेसल्स हैं इसमें आपका ट्यूनिका मीडिया जो होता है ये बहुत आ, हम लोग को वैसे नॉर्मल कंडीशन में मालूम है कि इलास्टिक होता है, मतलब स्ट्रेच हो सकता है अकॉर्डिंग टू जैसी बॉडी की नीड हो, ये पतला मोटा हो सकता है। लेकिन ये अब क्या हो चुका है, एकदम स्टिफ हो चुका है, ये पतला मोटा होने को रेडी नहीं है, जो पोजीशन है उसी में रह रहा है। तो ब्लड अगर ज़्यादा दे रहा है बॉडी को तो ये सिकुड़ने नहीं वाला, तो ये क्या करेगा, अल्टीमेटली प्रेशर कॉज करेगा और सप्लाई ऑफ द ब्लड कम कर देगा हार्ट को। It is characterized, characterized by the severe pain and heaviness in the chest. बहुत ज़्यादा पेन होगा, पर एकदम बोलते हैं ना कि आ, आप सह नहीं सकते उतना ज़्यादा पेन होगा। The pain may spread to the neck, neck section में, लोअर जॉ में। तो आदमी को आप हमेशा देखोगे यॉर्निंग के थ्रू ना कट कट करके अपना ना ये बोलते हैं हम लोग कि अपनी जॉस फोड़ते हैं, या ऐसा बोलते हैं ना जैसे हम लोग कैसे उंगलियां फोड़ना बोलते हैं, तो वैसे ना अपनी जॉ फोड़ते रहते हैं वो लोग। लेफ्ट आर्म में दिक्कत होगी एंड लेफ्ट शोल्डर में, और इसके अलावा बैक ऑफ दी उनके जो शोल्डर से लोअर रीजन होता है बैक, वहाँ पे भी पेन चालू होती है। तो आपके लेफ्ट सेक्शन में, लेफ्ट आर्म में या लेफ्ट पार्ट ऑफ जॉ में या आपके बोलते हैं ना नेक में कहीं पे भी अगर ऐसे पेन जैसा हो रहा है और सीवियर पेन होती जा रहा है और या तो एक हो रहा है कंटिन्यू बोलते तो उसमें तो क्या रहेगी कंडीशन हमारी एंजाइना पेक्टोरिस की एक हमेशा और कॉजेज भी हो सकते हैं, लेकिन सिम्टम जो है वो एंजाइना पेक्टोरिस का दिखा रहा है। The pain usually results from the exertion, exertion मतलब excessive work, when there is more demand of oxygen by heart but the supply does not meet the requirement. मतलब क्या, अभी ये नहीं बोलना चाह रहे हम लोग कि आ, ब्लड को आ, एंजाइना पेक्टोरिस में ही दिक्कत होगी, अरे एंजाइना सॉरी बोल रहा हूँ, कोरोनरी आर्टरी में ही दिक्कत है। कभी-कभी क्या हो सकता है, ये हार्ट है हमारा, हाई Blood Pressure है, हाई Blood Pressure है और पूरी बॉडी में ब्लड बहुत सप्लाई कर रहा है हमारा हार्ट, लेकिन हमारे हार्ट को इन रिटर्न कोरोनरी आर्टरी वो स्पीड से नहीं ब्लड दे पा रहे हैं जो स्पीड से हार्ट काम कर रहा है, तो वो भी एक कंडीशन है कि हार्ट फेलियर हो सकती है। अब एंजियोग्राफी क्या होती है? X-ray imaging of the cardiac blood vessels to locate the position of blockage is called as the angiography. इसमें क्या करते हैं, आपके ब्लड में अगर ये ब्लड वेसल है पूरे हार्ट का, समझिए यहाँ पे इमेजिन भी करके रखिए, तो यहाँ पे बहुत सारे वेसल जा रहे हैं, तो आपके इसमें क्या है समझिए ऐसा डिपोजिशन है, लेकिन क्या पहले एक बार नॉर्मल स्कैनिंग कर लेंगे, नॉर्मल स्कैन, और उसके बाद इसके अंदर डाई डालते हैं। डाई, डाई मतलब colour, nearly blue indigo colour की रहती है, कलर डाई डालते हैं, तो उससे क्या होता है, आप जब इमेजिन करते हैं तो ये जो कैल्शियम डिपॉजिट होंगे या ये सब फैट डिपॉजिट ये दिखेंगे नहीं, ये कलर डाई नहीं होंगे, बाकी जो यहाँ का रहेगा ये ब्लड का पार्ट कलर हो जाएगा। तो आपको क्लियर इमेजिनेशन और इसमें क्लियर फर्क मालूम पड़ जाएगा कि कहाँ पे ब्लॉकेज है, तो आप ब्लॉकेज लोकेट कर पाते हो पार्ट्स ऑफ द हार्ट या बॉडी में कहाँ पे ब्लॉकेज है एक्चुअली, ठीक है, तो ये पता चलता है, तो उसे बोलते हैं एंजियोग्राफी।
ग्राफी मीन्स अपने को उसका एक स्ट्रक्चर मिल जाता है ग्राफ लाइक, और एंजियो मतलब हार्ट का। Depending upon the degree of blockage की कितनी है, रिमीडियल प्रोसीजर्स लाइक Angioplasty और बाईपास, दो सोल्यूशन होते हैं। Surgery are perform. In angioplasty a stent is inserted at the site of blockage and to restore the blood supply, while in bypass surgery, uh, the atherosclerotic region is bypassed with the part of vein or artery taken from the another part or any other suitable part of the body like hands or legs. क्या बताना चाह रहे हैं ये देखिए, अगर ये नॉर्मल सेल इसकी है तो इसको अगर समझिए आपके यहाँ ब्लॉकेज है तो यहाँ पे क्या करेंगे, या तो इसको साफ करके वापस यहाँ ब्लॉकेज ना हो, यहाँ पे एक स्टेंट डालते हैं, स्टेंट के साथ जाली जैसा स्ट्रक्चर डाल देते हैं, एक, एक जाली जैसा स्ट्रक्चर डाल देते हैं। तो क्या करता है ये रीजन में फर्दर यहाँ पे डिपोजिशन होने नहीं देता वो, ठीक है। और सेकेंडली डिपोजिशन फ्यूचर के लिए नहीं होने देता, और आपका हार्ट यहाँ पे फिर से पहले सा परफॉर्म करना शुरू करता है फंक्शन, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे अगर दूसरा केस क्या होता है कि अगर यही स्ट्रक्चर है, समझिए अगर क्लियर कर देता हूँ, यही स्ट्रक्चर, लेकिन यहाँ पे बहुत सारा डिपोजिशन, एक्चुअली अब इसमें स्टेंट नहीं डाल सकते, अब बहुत दूर तक है, मल्टीपल है, तो क्या करते हैं यहाँ से ब्लड वेसल को काट के, यहाँ से कट करके एक दूसरा ब्लड वेसल लाते हैं और इस तरह से अब इसे यहाँ पे ब्लॉक कर देते हैं इस जोन को। अब ब्लड यहाँ से, तो ये क्या किया हमने, बाईपास, अब ब्लड ऐसे फ्लो होगा। तो हमने बाईपास रास्ते सुने होंगे, वही चीज बाईपास, ठीक है। तो इसे बाईपास बोलते हैं कि ये अब ये काम करने लायक नहीं है। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि ये लाइफ में सबको कहीं ना कहीं, आ, यूज़ हो ही जाता है। ये नहीं कि बोल रहा हूँ किसी घर में पेशेंट हो जाते हैं, लेकिन क्या होता है नॉर्मल कहीं फ्रेंड फैमिली में लोग अगर रहते हैं तो आप वहाँ पे एडवाइस दे पाते हैं। अगर आपके यहाँ ब्लॉकेज हो चुकी है हार्ट में किसी के, तो उनको क्या देखते हैं डॉक्टर, या तो एंजियोप्लास्टी, मैं एंजियोग्राफी नहीं बोल रहा, ये प्लास्टी है। इसमें क्या अगर इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर है जहाँ पे डिपोजिशन है तो क्या करते हैं, एक स्टेंट डाल देते हैं। स्टेंट डालने से क्या ये थोड़ा सा बाहर चला जाता है, ये बाहर स्टेंट यहाँ बीच में घुस जाता है, तो वो लिटरली ऐसा दिखने लगता है। यहाँ पे स्टेंट डाल दिया है तो ये बाहर की तरफ पुश कर दिया गया है और ये जाली ऐसा स्ट्रक्चर था ताकि फ्यूचर में और आगे कहीं ना हो। तो यहाँ पे प्रिवेंट करता है, साइड्स को प्रिवेंट भी करता है फर्दर डिपोजिशन। अब ब्लड इसके थ्रू निकलता रहता है। दूसरा क्या होता है, बाईपास।
बाईपास में सेम लेकिन मल्टी जगहों पे है, पूरा वो जो जोन है वो पूरा ख़राब हो चुका है डिपोजिशन से, तो क्या करते हैं इनमें बाईपास कर देते हैं। ठीक है, इसको इस जोन को बंद कर देंगे, अब ब्लड जो भी रहेगा यहाँ से जाएगा। अब तो ये ध्यान रखना है आपको। बाईपास क्या बोलते हैं, इसी को ओपन हार्ट सर्जरी बोलते हैं। इसमें आपके हार्ट में अगर आपकी ब-, पूरा सामने से जो पूरा रिब केज है उसे ओपन किया जाता है, ओपन किया जाता है। वहीं पे Angioplasty, आपके Angioplasty में कुछ नहीं, सिर्फ बॉडी में स्टेंट इंट्रोड्यूस किया जाता है, लेकिन बिना, बिना हार्ट का या रिब को ओपन किए। तो वो जनरली पाइप के थ्रू कर देते हैं लोग, प्रिकॉशन के साथ करते हैं और उसमें एक्सपर्टीज़ हो चुकी है। जनरली सब लोग जो रहते हैं सबको इंकरेज किया जाता है, जैसे कि जिनको ब्लॉकेज है कि Angioplasty कर लें। अगर Angioplasty कई बार सक्सेसफुल नहीं तो फिर फाइनली जाना पड़ता है बाईपास के लिए। ठीक है, तो bypass is not that good, advisable नहीं होता है। फर्स्ट स्टेज पे Angioplasty ही एडवाइसेबल रहता है, क्योंकि हार्ट को ओपन करना और वहाँ पे परमानेंट मार्क रहती है। आप ऐसे पेशेंट को सीधा बाईपास वालों को विजिबली देख सकते हो कि उनके पूरी जो बॉडी के बीच में चेस्ट रीजन में एक ऐसा सिला हुआ जोन है, मतलब इन्हें बाईपास सर्जरी दी गई है। ठीक है, चलो तो इतना आप लोग समझ चुके हैं कि ब्लॉकेज को कैसे हटाते हैं। अब हार्ट ट्रांसप्लांट क्या आता है, सिंपल है, इसमें हार्ट को ट्रांसप्लांट कर देते हैं। Replacement of severely damaged heart by the normal heart from the brain dead. Brain dead का मतलब क्या होता है? ब्रेन डेड मतलब क्या, ऐसा इंसान जिसकी बॉडी फंक्शन तो कर रही है, मतलब heartbeat वीट चालू है, लेकिन ब्रेन कई साल से काम नहीं कर रहा है, मतलब वो कोमा बोलते हैं ना, कोमा लाइक कंडीशन है, और वो कई ईयर्स तक है, तो उसे ब्रेन डेड बोला जाता है। एक्चुअली इसके बड़े ह्यूमन राइट वायलेशन होते हैं, लोग बोलते हैं कि करना चाहिए कि नहीं करना, क्योंकि इन्हें अल्टीमेटली घर वालों के ऊपर, आ, जिनके पास पैसा होता है तो उनके मॉम डैड नहीं करने देते, क्योंकि बोलते हैं भले रहे लेकिन एक आशा रहती है। वहीं पे जो जिनके मॉम डैड अच्छे से मतलब कैरी, आ, वो इतना बर्डन कैरी नहीं कर सकते और घर में उनके और बेटे बेटियां होती हैं जिनका खर्चा उन्हें देखना होता है, तो वो लोग क्या करते हैं कि हार्ट डोनेट कर देते हैं। और फिर ऐसे एक्चुअली मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि ऐसे पर्सन को मार दिया जाता है। ठीक है, मार कैसे दिया जाता है, नहीं कि कुछ इनको ड्रग देते हैं जो ये सपोर्ट सिस्टम पे रहते हैं, इन्हें ऑक्सीजन सप्लाई, वेंटिलेटर आप जानते हैं कि वो सब देते रहते हैं, ड्रग्स देते रहते हैं और प्लस इनकी साफ़ सफाई करते रहते हैं, तो वो वाला चीज़ सब हटा लेते हैं और अल्टीमेटली ये पर्सन डाई आउट हो जाता है। और recently dead donor is called as the heart transplant. तो रिसेंटली कहीं एक्सीडेंट में कहीं कुछ डैमेज होगा, पर्सन अब भी जस्ट डेथ हुई है, तो उनका हार्ट, दो लोग का हार्ट हटा सकते हैं। Heart transplant is necessary in case of patients with एंड स्टेज हार्ट फेलियर, मतलब एकदम अब उनका हार्ट काम करने कोई भी, अब अब जो हमने बोले थे एंजियोप्लास्टी नहीं काम कर रही है, ओपन बाई बाईपास Surgery नहीं काम कर सकती उनके ऊपर, तो उनके लिए क्या करते हैं, हार्ट ट्रांसप्लांट। और सीवियर कोरोनरी आर्टीरियल डिजीज, जो हार्ट को ही ब्लड सप्लाई कर रही है, हार्ट को ही ब्लड सप्लाई कर रही है, वही टिश्यू वही आर्टरी में हमारे खराब हो गई, खराब हो चुकी है। गाइस मैं कोरोनरी आर्टरी के इंपॉर्टेंस बहुत लेट जाना लाइफ में। हमारे टाइम पे हमको सिर्फ पल्मोनरी ट्रंक और एओर्टा के बारे में इंपॉर्टेंस दिखाया जाता था कि ये आपको याद रखना है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो थी कोरोनरी आर्टरी, जो अभी बोलते हैं ना सबसे मॉडर्न टर्म है और हर जगह आपको सुनने मिलती है, जो भी हार्ट के पेशेंट रहेंगे उनके अंदर। तो कोरोनरी आर्टरी और कोरोनरी साइनस, इनका फंक्शन जानना बहुत ज़रूरी है। आर्टरी और coronary sinus, artery blood supply करती है ऑक्सीजनेटेड और ये ले लेती है डीऑक्सीजनेटेड, हार्ट से ब्लड ले लेती है। तो इनका फंक्शन जानना बहुत ज़रूरी है आपको। अब साइलेंट हार्ट अटैक क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है जानना, और ये सब आप लोग को भी पढ़ना चाहिए, अच्छे से करना चाहिए, अपने दोस्तों में इसे शेयर करना चाहिए बहुत ज़्यादा। ये वीडियो को नहीं बोल रहा हूँ, मैं नॉलेज को बोल रहा हूँ, अपने दोस्तों में भी इस नॉलेज को शेयर करिए कैसे भी करके। आप जब भी मिलें कुछ बात करते रहें, जनरल कोई डिस्कशन हार्ट के ऊपर, तो ये जरूर पॉइंट डिस्कस करें कि साइलेंट हार्ट अटैक क्या होता है। Also known as silent myocardial infarction. Infarction मतलब क्या, मिसफंक्शन हो जाता है, ठीक है। इस is a type of heart attack that lacks the general symptom of the classic heart attack like extreme chest pain, hypertension, shortness of breath, sweating and dizziness. तो आप जनरली देखे रहेंगे टीवी पिक्चरों में देखे रहेंगे या कहीं लाइफ में किसी को देखे रहेंगे तो वो बहुत ज़्यादा पैनिक करने लगते हैं, उनकी सांसें रुकने लगती हैं, पसीना अचानक से होने लगता है, आवाज़ नहीं कर पाते वो लोग, और चेस्ट पे हाथ लगा के सिर्फ सोए रहते हैं, एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पे जाना नहीं चाहते वो लोग। तो इतना ज़्यादा सीवियर रहता है जो असली वाला जैसा मालूम पड़ने वाला। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ये देखिए अब क्या होता है कि साइलेंट वाला symptom of silent heart attack में क्या होता है, so mild the person often confuses it for regular discomfort and thereby ignores it. मतलब अटैक आ गया, अचानक से पेन आ गया, ये भी एक जगह खड़े हो जाएंगे, लेकिन ये दो तीन मिनट बाद वापस से चलना शुरू करेंगे, बॉडी को थोड़ा सा टिल्ट करके, थोड़ा सा कुछ ना कुछ शिफ्ट करके, थोड़े सांसें अपनी बना के चलना शुरू कर देंगे ये सब। It has been studied that men are more affected by silent heart attack than the women. Actually आपको बड़ी इंटरेस्टिंग एक सर्वे बताता हूँ कि वुमेन जो होती हैं वो लेस, आ, उनके जो उनके डिजीज़ रहते हैं वो डिजीज़ से मरने के चांसेस लेस होते हैं। अब आप लोग बोलोगे कि ये क्या बोल रहा हूँ, लेकिन सर्वे किया गया था क्योंकि वुमेन को एक आश, एक हमेशा एक अच्छा सिम्टम, एक अच्छा क्या रहता है उनका बिहेवियर है कि वो अपने प्रॉब्लम्स को हमेशा बताती रहती है, हमेशा छोटे से भी प्रॉब्लम को बताती, इवन हेडेक हो रहा है तो वो बताएंगी, स्टमक एक हो रहा है तो वो बताएंगी ज़रूर, कहीं ना कहीं किसी ना किसी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर ज़रूर डिस्कस करेंगी।
इवन किसी भी माइनर पेन को वो लोग डिस्कस करती है। तो इसके डिस्कशन से क्या होता है, कोई ना कोई सोल्यूशन आता है। फ्रेंड, फैमिली, डॉक्टर कुछ ना कुछ इसके लिए सर्वे का मतलब बोलते हैं कि आप जाके ये ट्रीटमेंट या ये ट्रीटमेंट या ये आ, पहले जाके आप एक्सरे विक्सरे कुछ ना कुछ वो जरूर सोल्यूशन बताएंगे। वहीं पे मेन क्या होते हैं, ये सब चीज़ के बारे में बात नहीं करते मेन की सोसाइटी में, या खुद किसी फैमिली से नहीं बात करते या अपने फ्रेंड से बात नहीं करते। तो क्या करता है ये जो सप्रेशन ऑफ ये उनके डिस्कशन है उससे क्या लीड होता है कि उन्हें ये जो माइनर कॉजेस थे, ये माइनर सिम्टम्स, सिम्टम्स थे, ये बड़े हो जाते हैं और अल्टीमेटली उन्हें जो क्लासिक बड़े डिजीज़ हैं वो हो जाते हैं। तो इसी का एक एग्जाम्पल है साइलेंट हार्ट अटैक। ये ज़्यादा मेल में क्यों होगा ये आप जान गए अभी। ऊपर से मेल का जो रहता है, मेल में और रीजंस भी रहते हैं, जैसे कि मेल ही स्मोकिंग ज़्यादा करते हैं। आ, अब ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं मेल के अगेंस्ट में, जैसे बता रहा हूँ क्योंकि इन्हें स्ट्रेस बहुत लेना होता है, तो स्ट्रेस हैंडल करने के लिए किसी ना किसी हैबिट पे चले जाते हैं या एडिक्शन पे चले जाते हैं। तो ड्रिंकिंग हो गया और ये अपना फिर टोबैको चूइंग हो गया। India is the only country where tobacco is chewed, जहाँ पे टोबैको को ना चू करते हैं, हमारे इंडिया ओनली कंट्री। तो ऐसे सिम्टम्स तो ऑल ओवर कहीं ना कहीं वर्ल्ड में कोई ना कोई एडिक्शन से मेन परेशान रहते हैं, फीमेल भी रहती हैं लेकिन मेन ज़्यादा होते हैं, इसलिए मेल को हार्ट अटैक आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। वो भी कौन से वाले, साइलेंट वाले। अब Electrocardiogram, इसे मैं सोचा था कि अलग वीडियो में करूंगा, लेकिन मैं आज आपका लास्ट टॉपिक करूंगा, तो इसे आज मैं ख़त्म कर दूंगा। तो पेशेंटली आप इतने दिनों से हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ गाइज अपना सपोर्ट बनाए रखना और वीडियो को जरूर एंड तक देखना। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसके बारे में मुझे थोड़ा सा आप लोगों को बताना है, बिकॉज ये हार्ट का यही वाला पार्ट है ना, ECG रिपोर्ट डॉक्टर हमको निकलवाने को बोलते हैं नॉर्मल चेस्ट में, तो आपको ना इग्नोर नहीं करना चाहिए। मेरी बात को ध्यान से सुने। Rather than losing a person, lose some money, lose some money at earlier stages only. मैं जानता हूँ कि इंडिया पुअर स्टे कंट्री है, लेकिन जब भी कोई भी डॉक्टर ECG बोले पेरेंट्स का कराने को, तो जो भी आप लोग बच्चे को सुन रहे हो तो ज़रूर ECG रिपोर्ट निकलवाइए। ECG एक बोलते हैं कि ECG के बाद क्या एंजियोग्राफी होती है, अगर ECG में प्रॉब्लम हो गई ना तो एंजियोग्राफी कराते हैं। सो गाइज ये स्टेज तक अगर ECG में प्रॉब्लम मालूम पड़ जाती है ना डॉक्टर ना, तो ये एंजियोग्राफी सस्ते एंजियोग्राफी में पता करने के बाद Angioplasty के थ्रू बड़े सस्ते रेट में ये करवा पाते हैं। स्टेंट के दाम आज गवर्नमेंट ने रेगुलेट कर दिए हैं, तो आपका लाख रुपए के कम में ही हो जाएगा। और आपका इवन ट्रस्ट में बहुत सारे एनजीओ में पहचान है, तो आपका मतलब कुछ रुपया नहीं जाएगा और आपके घर वालों की जान बच जाएगी। So ECG report is very important. So देखते हैं ECG रिपोर्ट क्या होता है। Graphical recording of electrical variation detected at the surface of body, surface of body during their propagation through the wall of the heart is called as a electrocardiogram. इसमें इलेक्ट्रिकल आपके बॉडी में क्या रहता है, हार्ट पंप करता है ना, तो वो पंप आपको भी फील होता है। देखिए आप लोग हाथ लगाते हो तो वही वाइब्रेशन जो है, वही वाइब्रेशन जो आप अपने हाथ से फील करते हो, एक सेकेंड, आप अपने जो बॉडी के ये जोन में फील करते हो हाथ लगा के, उसको क्या कर देते हैं, उस पर जनरली ये कुछ मैं रफ बॉडी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, सॉरी फॉर दैट, मुंडी छोटी हो गई है, लेकिन बेयर विथ मी। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे जो आपका हार्ट रहता है उसको क्या करते हैं, ये जो वाइब्रेशन जाती रहती है यहाँ वहाँ, उसके ऊपर electrodes लगा देते हैं ऐसे, और वो electrodes इस जो वाइब्रेशन उसको एम्पलीफाई कर देते हैं, उसका एम्पलीफिकेशन बोल सकते हैं, एम्पलीफिकेशन कर देते हैं। मतलब क्या, अगर वेव इतनी सी है तो उसको बड़ा करके इतना करके हम लोग को स्टडी करने लायक बना पाते हैं, बस यही है। और उसका पूरा ग्राफ बना पाते हैं कि स्टार्टिंग में ऐसा होता है फिर ऐसा होता है, वो देखेंगे क्या है, तो वो ग्राफ पूरा बना के देता है कि आपके सरफेस पे, तो मतलब समझे सरफेस पे क्या हो रहा है, तो वो हम लोग पहचान रहे हैं। This recording may be in the form of print out और ऑन स्क्रीन डिस्प्ले। तो ऑन स्क्रीन डिस्प्ले भी डॉक्टर को अवेलेबल होता है और पेशेंट के हाथ में वो प्रिंट आउट दे देते हैं। The instrument use for this recording is the ECG machine. बड़ी छोटी सी, मतलब बड़ी इजी मशीन रहती है, ज़्यादा हार्ड नहीं रहती है, और Electrocardiogram, ठीक है। This instrument detects and amplifies, देखिए ये हमने पहले लिखा था, amplifies the signals. Various electrodes are used for the recordings of signals. Four electrodes are positioned on the limbs and two, उसमें से two on the arms and two on the legs, and these are limb electrodes. मतलब आपके लिम्ब मतलब हाथ पैर पे। Six electrodes are positioned on the chest, these are chest electrode. Total में 10 electrodes, 6 आपके चेस्ट जोन में, 2 आपके हाथ में, 2 आपके पैर में। इन द नॉर्मल रिकॉर्ड्स, और बीच में कंडक्शन के लिए क्या करते हैं लोग, यहाँ पे जेल लगा देते हैं। आप लोग देखें जेल लगाते हैं ताकि वो ना गैप ना गैप आ जाएगा, समझिए ये आपका सरफेस है और ये आपका इलेक्ट्रोड है, तो इतने का गैप से वो बरोबर एम्पलीफाई नहीं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, गैप मिटाने के लिए जेल डाल देते हैं यहाँ पे, तो वो जेल लगाते हैं। इवन सोनोग्राफी में भी आप देख रहे हैं कि जेल लाइक सोल्यूशन यूज करते हैं, जो क्या करता है, वाइब्रेशन को मेंटेन करता है। In the normal record three different waves are recognized as P wave, important आ गया, इसी की बात कर रहे थे, Q R S complex and T wave. तो P Q R S T, तो उसमें से पी एक फॉर्म बनता है, क्यू आर एस एक जगह लेते हैं और टी को अलग से लेते हैं। अब कौन सा वाला किसका होता है पहले एक बार पढ़ लीजिए आप लोग, तो उसके बाद हम लोग थोड़ा और डिटेल में कर पाएंगे। देखिए P wave is a small upward deflection from the base line of the graph. तो आप लोग इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ देख लीजिए पहले, ऐसे रहता है। देखिए तो ये आपका पी है, यहाँ पे आपका क्यू होता है, ऊपर आर, नीचे ये फिर से एस और ये टी। अगेन ये पी, ये क्यू, ये आर, ये एस और ये ऊपर वाला टी। तो पी वाला एक टर्म है, ये क्यू आर एस वाला, ये पूरा क्यू आर एस वाला एक बन जाता है और टी वाला एक पार्ट में। इसके अलावा भी बीच के ये जोन जो ये बीच के आपको, आ, इसके लिए मैं अलग थोड़ा डार्क कलर यूज करता हूँ। ये जो बीच के जोन दिख रहे हैं ना आपको, ये भी पढ़ना होता है, यही इंपॉर्टेंट, इसे एस टी बोलते हैं। S T is a very important for diagnosing disease. तो देखिए एस टी सेगमेंट यहाँ पे स्पेशलाइज करके लिखा है, ये जरूरी है, यहाँ पर चलता है। और यहाँ पे भी देखिए एक जोन है बीच में, पी के बाद एक ना, पी अगर ऐसा लेता है ना, उसके बाद एक फ्लैट जाता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि ये फ्लैट क्यों हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद नीचे जाके ऐसे जाता है, फिर ऐसे, फिर नीचे थोड़ा ऊपर जाता है, फिर और ऊपर जाता है। तो यहाँ पे पी होता है, यहाँ पे क्यू, यहाँ पे आर, यहाँ पे एस, और इसका थोड़ा सा साइलेंट फेज भी होता है, वो भी इंपॉर्टेंट एस टी फेज, और यहाँ पे टी। इस तरह से ग्राफ होता है। देखते हैं, आपको मैं डिटेल में बताऊंगा ये सब। P wave is a small upward deflection, देख रहे हैं ऊपर की तरफ है, from the base line of the graph it represent the atrial depolarization. अच्छा, अब आप जब भी depolarization सुनोगे, यहाँ पे सुनोगे, आपको समझना है depolarization का मतलब होगा एक्टिवेशन, एक्टिवेशन ध्यान रखिए। मतलब क्या, आप जैसे कि जानते हैं ऑलरेडी, हार्ट में चार चेम्बर होते हैं। यहाँ पे हमारा ये एट्रियम के पास कौन सा नोड था, एस ए नोड था, साइनो ऑरिकुलर नोड था। पेस मेकर, ध्यान करिए पास्ट लेक्चर। यहाँ पे एवी नोड था, यहाँ पे फिर सेप्टम के पास हमारा एक नोड था, फिर आपने बंडल ऑफ हिज आए थे, बंडल ऑफ हिज, और उसके बाद परकिंजे फाइबर थे यहाँ पे। बंडल ऑफ हिज के बाद कौन थे, ये छोटे छोटे परकिंजे फाइबर। तो देखिए यहाँ से सिग्नल स्टार्ट होता है, स्टार्ट होता है, इसलिए इसे पेस मेकर कहा जाता है, इसे पेस एवी नोड को पेस सेटर कहा जाता है। ये हमने पास्ट वीडियो में डिस्कस किया। तो देखो स्टार्ट कौन हो रहा है यहाँ पे, एक्टिवेशन कहाँ पहले हुई, एट्रियम में। तो एक्टिवेशन होता है किसका, एट्रियम का पहले, ध्यान रखिए। तो एक्टिवेशन स्टार्ट हुआ, तो इसे ही बोलते हैं क्या, कौन एक्टिवेशन को मैंने क्या बोला था, depolarization. और depolarization ऑफ किसका, depolarization ऑफ एट्रियम का होगा। ध्यान से ये सब टर्मिनोलॉजी सुन, सुनते आइए और समझते जाइए।
तो हो गया। और क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या होता है? Starts at slight downward deflection. पहले देखिए थोड़ा नीचे की तरफ जाएगा, इसे इरेज करके दिखाता हूँ। ये देखिए नॉर्मल ये जो लाइन थी, लाइन से और नीचे गया, देखिए तो ये थोड़ा डाउनवर्ड डिफ्लेक्शन से from the base line, base line जो बीच की लाइन है, देखिए यहाँ जीरो वाली ये बेस लाइन है, and continues as a sharp and large upright wave and ends as a downward wave. तो वापस से ऊपर से लेके एकदम नीचे, फिर से नीचे आके ही रुकती है। तो इस पूरे को क्या बोलते हैं? QRS complex. QRS complex represent ventricular depolarization. Ventricular depolarization का मतलब क्या? अब कौन एक्टिव है आपको पता है, बंडल ऑफ हिज और परकिंजे फाइबर, तो इसे बोलते हैं एंड वेंट्रिकुलर एक्टिवेशन। और क्या बोलेंगे यहाँ पे? Ventricular depolarization. और T wave is small, wide and upwardly elevated wave, it represent the ventricular repolarization. Ventricular क्या बोला? Repolarization. तो आप बोलना चाहिए कि एट्रियल repolarization क्यों नहीं हुआ? जी हाँ, एट्रियल repolarization ये जो पी के बाद यहाँ से स्लाइड थी वहां पे हो रहा था वो, ठीक है। तो ये आपको चीज ध्यान रखनी है। ECG helps to diagnose the abnormality in conducting pathway, enlargement of heart chamber, damages to cardiac muscle, reduced blood supply to the cardiac muscle and causes of chest pain, कि कौन से जोन में दिक्कत है। एक सेकंड आपको मेरे पास इसलिए इसके लिए अच्छा डायग्राम है एक, वो देख लीजिए आप लोग। एक सेकंड, एक सेकंड आप, ये रहा, ये देखिए यहाँ पे जो ग्रीन में दिखा रहा है, तो आप लोग को वहां से समझना है कि कौन सा एक्टिवेशन कब हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे एस ए नोड दिखाया गया, तो यहाँ पे पी वेव का इतना पार्ट जनरेट हुआ, इसे बोला गया एट्रियल depolarization यहाँ पे। फिर देखिए अभी भी यहाँ पे ऊपर वाला पार्ट एक्टिव ही है, यहाँ पे एवी नोड एक्टिव हो रहा है, तो एवी नोड के लिए देखिए यहाँ पे ये पार्ट दिखा रहा है। सो एट्रियल depolarization कंप्लीट हुआ और वहां पे जो इम्पल्स है ये डिले क्यों हुई, क्यू वाली तुरंत यहाँ पी के बाद ये पी था, इसका तुरंत क्यों क्यों नहीं आई, क्योंकि बीच में यह इसके बाद आ रही थी हमारी एवी नोड का इम्पल्स, ये चालू था एक्टिवेशन, इसलिए देखिए यहाँ पे ये डिले हुआ and impulse is delayed at the AV node, ध्यान रखिए। तो यहाँ पे पूरा एट्रियल depolarization कंप्लीट हो गया, तो आपको येलो में दिखाया गया है। देन अगेन आगे देखिए, अब ये रेड पार्ट दिख गया है पूरा। सो दिस इज, अब इसके बाद ये खत्म है, ये अपने कौन से जोन में आ रहा है, ये एट्रियल Depolarization खत्म होके चल रहा है हमारा वेंट्रिकुलर depolarization की तरफ अब जाएगा। Ventricular depolarization begins at the apex causing the QRS complex, atrial repolarization occurs. मतलब क्या, अब डीएक्टिवेशन हो रहा है। Repolarization मतलब सुन, समझोगे आप लोग कि डीएक्टिवेशन चालू है। अब फिर से depolarization रहेगा तो एक्टिवेशन, repolarization होगा तो डीएक्टिवेशन, तो डी उल्टे में ध्यान रखिए इस तरह से। तो यहाँ पे एपेक्स में क्या स्टार्ट हो जा रहा है, यहाँ पे अभी अपना जो ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है इसमें क्यों दिखा, क्योंकि यहाँ पे वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन चालू है। देखिए अब ये पूरी बॉडी में पहुंच गया वेंट्रिकल्स के यहाँ पे। अब इसके बाद ये पूरी बॉडी में धीरे धीरे पहुंच चुका है। अब depolarization इज कंप्लीट। तो यहाँ पे देखिए ये कंप्लीशन का लास्ट स्टेज भी दिखा रहा है ये लाइन के थ्रू। नेक्स्ट मैं सिर्फ फटफट बता रहा हूँ क्योंकि आपको दिया नहीं गया। अब यहाँ पे ventricular repolarization begins at the apex causing the T wave. अब यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे repolarization होना स्टार्ट हो गया। Repolarization आपको रेड कलर से दिखाया गया, इसलिए यहाँ पे टी वेव उसका रिजल्टेंट है। और साथ में अब कंटिन्यूएशन इसके बाद हो जाएगा, पी वेव के लिए तैयारी चालू हो जाएगी। सेकेंड स्टेज में हमारा पूरा repolarization खत्म, तो ये लाइन आ गई, फ्लैट हो गया कर्व, यहाँ का कर्व फ्लैट हो गया क्योंकि यहाँ पे अभी कोई भी वाइब्रेशन नहीं है, इसलिए यहाँ पे फ्लैट लाइन आ गई। तो ये ध्यान रखना आप लोग को। यहाँ पे एवी नोड क्यों नहीं, यहाँ पे भी एवी नोड यहाँ पे क्यों फ्लैट लाइन थोड़ी सी दिखाई, क्योंकि यहाँ पे भी इतना स्ट्रांग वाइब्रेशन नहीं दिखता है, इसलिए फ्लैट लाइन रहती है। लेकिन डिले होता है, यहाँ पे भी डिले हुआ, तो डिले के लिए रीजंस होने चाहिए, तो आप लोग को ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। एक्स्ट्रा नॉलेज था ये थोड़ा सा कि आप पूरा वेव समझ पाओ कि कहाँ पे क्या क्या है। तो ये डायग्राम आप लोग के लिए अवेलेबल है, आप और एनालिसिस करके इसे पढ़ सकते हो। मैं और एनालिसिस के साथ और भी बता सकता था कि यहाँ पे दो दो स्टेजेस क्यों हैं, लेकिन इतना सफिशिएंट आप लोग के लिए, तो आप लोग कैरी ऑन करना इसके साथ अगर अच्छा लगा तो, नहीं तो हम चलते हैं वीडियो में अपने आगे। अब physical can find out, physician sorry physician होना चाहिए, found out the defect in the heart by examining the above pattern and time interval between the them. तो वो जो बताना चाह रहा है यहाँ पे आप लोग को ये बता रहा था कि हम लोग सब समझ सकते हो, तो कैसे समझते हैं, ये वाला जो आपको ऊपर दिया गया है ना, ये नहीं रियल में होता है। वो लोग जो पढ़ाई करते हैं ना, वो जो मैं आपको अभी ये दिखाया कि ये डिले देखिए, डिले, ये पी क्यू डिले क्यों आया, यहाँ पे टी क्यू, यहाँ पे टी पी सॉरी टी पी का डिले क्यों आया, एस टी में क्या दिक्कत आ रही है, यहाँ पे डिले कितना है, ये सब समझ पाते हैं कि वेंटे हमारे सिस्टोल में दिक्कत आ रही है कि डायस्टोलिक प्रेशर में दिक्कत आ रहा है। वो जोन पकड़ सकते हैं कि जोन पकड़ सकते हैं कि एट्रियम में दिक्कत है कि वेंट्रिकल्स में दिक्कत है, और वेंट्रिकल्स में भी कौन से पार्ट में दिक्कत है, तो वो पार्ट का वो लोग एंजियोग्राफी के लिए सजेस्ट कर देंगे। अगर समझिए आपके लेफ्ट पार्ट में दिक्कत है तो एंजियोग्राफी में बोलेंगे कि लेफ्ट पार्ट जनरली करके आप ज़्यादा स्पेशलाइजेशन के साथ देखिए, वहाँ पे जो ECG है वो बरोबर नहीं आ रही है, तो डॉक्टर वही पार्ट ज़्यादा एनालाइज करेगा। नो डाउट और पार्ट्स भी देखिएगा, लेकिन यहाँ पे ज़रूर देखेगा, समझे आप। तो इस तरह से ये पूरा पढ़ाई होती है। और डिटेल में आप लोग जब एमबीबीएस के लिए जाओगे आपको ये और तोड़ मरोड़ के पढ़ना होगा, लेकिन आप लोग के बेसिक्स तैयार रहेगी कि डिले होता है वेव, वेव के डिले होने का रीज़न रहता है। यहाँ पे एवी नोड रीज़न था और यहाँ पे repolarization रीज़न था, दोनों में अलग अलग। यहाँ depolarization ऑफ एट्रियम, यहाँ पे repolarization ऑफ वेंट्रिकल्स रिस्पॉन्सिबल था। तो ऐसे रीजन से आप आगे बढ़ते हो। तो यहाँ पे वही लाइन मेंशन किया है, लेकिन उसको बताने के लिए मुझे वो डायग्राम दिखाना जरूर था। अब लिम्फेटिक सिस्टम आप लोग को जानना है। देखिए लिम्फ क्या होते हैं, लिम्फ भी एक फ्लूइड है, लेकिन ये लिम्फ जो है वो अलग होता है ब्लड से। लिम्फ वेसल्स भी होती हैं, वो अलग होती हैं ब्लड वेसल से, पहली चीज। फिर दूसरी चीज मैंने क्या बोला, लिम्फ वेसल अलग होती है, ध्यान रखिए। बहुत टाइम तक, हद से ज़्यादा टाइम तक लोगों को लिम्फ वेसल और ब्लड वेसल इस सब में कंफ्यूजन रहता है, लिम्फ ब्लड को ही बोलते हैं, ऐसा कंफ्यूजन रहता है। लिम्फ ऑर्गन अलग होते हैं, ठीक है, और हमारे ब्लड को प्रोड्यूस के, ब्लड के पार्टिकल्स प्रोड्यूस करने वाले ऑर्गन्स अलग होते हैं। ये आप लोग को जानते रहना है हमेशा। अब देखते हैं लिम्फ, लिम्फेटिक सिस्टम में क्या क्या है। Lymphatic system consist of lymph, lymphatic vessel and some organs and tissue. ध्यान रखिए तीन चीज, वन टू थ्री। ये वेसल है, वेसल के अंदर जो लिक्विड जाती है उसे लिम्फ बोलते हैं। लिम्फ और ब्लड में फ़र्क बताऊंगा अभी। और ये कहाँ से, कौन से ऑर्गन से कौन से ऑर्गन तक जा रहा है, उसे वो ऑर्गन रिलेटेड वाले जो ऑर्गन और टिश्यू बोला आपको, उसमें हम रिलेट करेंगे। The word lymph means clear water and it is a fluid connective tissue with almost similar composition of blood except, देखिए उसके अंदर क्या नहीं होगा, आरबीसी नहीं होंगे, प्लेटलेट्स नहीं होंगे और प्रोटीन्स नहीं होंगे, सम प्रोटीन्स नहीं होंगे, ध्यान रखना आपको। डब्ल्यूबीसीज होंगे, इसके अंदर डब्ल्यूबीसीज होंगे, लेकिन दूसरे दो पार्टिकल्स हैं आरबीसी और प्लेटलेट्स नहीं होंगे, ये फर्क है। तो आप लोग को ये सब पता रहना चाहिए। Fluid from intercellular spaces of the body tissue enters into the lymphatic vessel. From there it is discharged into the blood vessels, especially veins के अंदर, through the thoracic duct and right lymphatic duct. Important, ठीक है। अभी क्या होता है, ये फ्लूइड क्या होता है, एक सेकेंड, ये समझिए आपके सेल्स हैं, टिश्यूज हैं, टिश्यू या सेल समझ सकते हैं, सेल है। अब इनके बीच में जो खाली जगह है, ये खाली जगह का जो जिससे भरा रहता है, ये भर के ले जाता है कौन, लिम्फ वाला। ये लिम्फ समझिए ये वेसल जा रही है यहाँ से ऊपर से, ये क्या करेगी, इन येलो कलर वालों को अपने अंदर भर के लेके जाएगी थोरेसिक डक्ट, और वहां पे हर जगह देखिए ऐसे भर के। तो ये बात कर रहा है वो कि इंटरसेलुलर फ्लूइड अगर बोलता है तो क्या बोलना चाह रहा है, ठीक है, आपको क्लियर रहना चाहिए। आगे देख लेते हैं क्या फंक्शन है। ये देखिए अभी जो आपको ऑर्गन्स है, ऑर्गन्स बोल रहा था, पांच ऑर्गन्स आपको याद रखने। एक है स्प्लीन, दूसरा अपेंडिक्स। सब लोग बोल रहे थे, आप लोग को बचपन तक बताया होगा कि अपेंडिक्स जो है उसका यूज नहीं है ह्यूमन बॉडी में, लेकिन वो मैं लास्ट लेक्चर में अपने बताया था और बच्चों को बता था कि यहाँ पे लिम्फ नोड्स मिलते हैं, तो ये वेस्टिजियल ऑर्गन नहीं समझना चाहिए इसे। तो ये एक लिम्फ नोड हुआ, फिर एक थाइमस ग्लैंड हुआ, टोटल पांच सिस्टम होंगे। तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव। थाइ, ये थाइमस ग्लैंड को नहीं लेना है, तो वन टू थ्री और अपेंडिक्स फोर। और जो फिफ्थ वाला पार्ट है, ये जो नोट्स हैं, ये जितने भी नोट्स हैं, इसे अलग कलर से कर देता हूँ मैं, तो आपको क्लियर रहेगा। पहले इरेज कर देता हूँ इन्हें जो मैंने रेड कर दिया है। आप लोग को ये सिस्टम आज ही क्लियर कर लेना है। आपको कहीं पे भी जनरली पूरी वीडियो कहीं नहीं मिलेगी जहाँ पे पूरी तरह से इनके बीच में डिफरेंस और इतने अच्छे से बताया गया है। तो आप प्लीज़ इसे अच्छे से देखिए। ये एक दो, ये जितने भी नोट्स हैं, ये नोट्स सब के सब सब पार्ट हैं लिम्फेटिक नोड्स के। पांचवा पार्ट हो गया, पांच ऑर्गन रिलेटेड होते हैं जब भी आप लिम्फेटिक सिस्टम की बात करते हैं। और ये जो पैसेज है, ये जो आपके पैसेज हैं, इन्हें बोला जाता है डक्ट। पैसेज को बोला जाता है डक्ट। देखिए यहाँ पे पैसेज को दिखाया जा रहा है डक्ट के थ्रू। तो आप लोग को इतनी चीज़ें क्लियर हैं। अब क्या आगे देखेंगे, सिर्फ डायग्राम है, वो डायग्राम के थ्रू कर लेते हैं। टॉन्सिल्स देखिए, टॉन्सिल्स के बारे में थोड़ा दिया, जिसको बोलते हैं कि हम टॉन्सिल्स से सफ़र कर रहे हैं, तो उनके लिए कि टॉन्सिल्स क्या होता है। यहाँ पे आपको सिर्फ एक चीज़ बताना चाहूँगा कि फ़र्क क्या है। ये देखिए, ये समझिए हमारी नॉर्मल बॉडी की कोई टिश्यू है, यहाँ पे, यहाँ नॉर्मल बॉडी टिश्यू है। अब यहाँ पे क्या होगा, बहुत सारे ऐसे हमारे सेल्स हैं, अब इनके अंदर फ्लूइड है, ब्लड वेसल हम लोग को मालूम है, यहाँ पे आर्टरी आ रही है, आर्टरी कैपिलरीज में देखिए यहाँ पे डिवाइड हो रही है। अब कैपिलरी क्या होती है, पोरस होती है, इसके बाहर वो अपने जो W B C R B C बाहर निकालती है ऐसे। तो ये कहाँ छोड़ती है, यहाँ पे छोड़ती है। तो उस कलर उसे अलग कलर से दिखा देता हूँ।
तो ये जो इंटरेस्ट यहाँ पे फ्लूइड में अपना पूरा जो पार्ट है कंपोनेंट ऑफ ब्लड, ये थोड़े थोड़े रिलीज कर देता है। अब इन कंपोनेंट्स को लेके जाता है कौन, यहाँ पे भी अपना दूसरा चीज एक दो और रहता है कि अपना लिम्फेटिक वेसल्स आते हैं, लिम्फेटिक वेसल्स आते हैं ऐसे, अब वो भी अपना रिलीज करते हैं और वो भी कैपिलरीज में डिवाइड होते हैं, फिर कलेक्ट करके लेके जाते हैं। देखिए वापस से लिम्फ नोड से कनेक्ट करते हुए लेके गए कि नहीं, वापस से लेके जाएंगे कलेक्ट करके, वॉल भी प्रेजेंट रहेगी, वापस से वेन्स के अंदर डाल देंगे हमारे किसमें, हार्ट के। और हार्ट का खुद का भी एक इसी टाइप का सिस्टम रहेगा। हार्ट में भी क्या होगा, वहाँ पे भी हार्ट को भी ब्लड चाहिए ना, तो उसे पल्मोनरी ब्लड कैपिलरीज देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे ब्लड वेसल्स डिवाइड होंगे हमारे आर्टरीज के बड़े सारे कैपिलरीज में। ये कैपिलरीज के बीच में कौन आएगा, फिर से लिम्फ वेसल्स आएंगे, लिम्फ वेसल अपना मटेरियल रिलीज करेगा। अब इसके बाद कैपिलरी वापस से ज्वाइन होते हैं, वेन्स बनाते हैं। इसी तरह से अपने लिम्फ भी ज्वाइन होंगे और ये वापस से ले जाएंगे इसको, देखिए यहाँ से लिम्फ नोड के थ्रू वापस से लिम्फ नोड में वापस लेके जाएंगे, फिर वापस से वेन्स में डाल देंगे। तो इस तरह से पूरा सिस्टम आपका रिपीट करता रहता है। फिर यहाँ पे लिम्फ नोड्स यहाँ से गए, फिर यहाँ से हार्ट प्लम्प करेगी, देखिए ब्लड को, आर्टरी जाएंगी टिश्यू के पास, कोई भी मसल टिश्यू हो सकता है, वहाँ पे फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, आपके आर्टरी डिवाइड होंगे कैपिलरी में, कैपिलरी अपना जो भी मटेरियल है वो टिश्यू के पास देती है। फिर वहीं पे अपना आता है कौन सा system, lymphatic system. Lymphatic system भी अपना फ्लूइड यहाँ पे रिलीज करता है और फिर यहीं पे कैपिलरीज ऐसे जमा होते हैं, इसी तरफ ये अपना फ्लूइड जमा करते हुए निकलता है और इसे फिर से लिम्फ नोड के पास ले आते हैं ताकि वापस से उसके अंदर लिम्फेटिक सब जो चीज़ उसके मटेरियल्स हैं उसमें डाल पाए, फिर वापस से उसको लेके जाता है वेंस में, वेंस के थ्रू फिर ट्रांसफर। तो ये सिस्टम हर जगह काम करती रहती है। इसका काम क्या होता है लिम्फेटिक सिस्टम का, ये बॉडी इम्यून सिस्टम में इसका यूज़ है, इम्यून सिस्टम में। अभी मैं इसके बारे में ज़्यादा बता दूंगा तो जो हमारा इम्यून चैप्टर, इम्यूनिटी चैप्टर है, वहाँ पे फिर हमको यहाँ पे भी टाइम लग जाएगा एक्स्ट्रा और वहाँ पे भी टाइम लग जाएगा, तो इसलिए हम वहीं पे बता देंगे। अभी के लिए आप फिलहाल में समझ लीजिए कि ये सब काम कैसे करता है। सिस्टमैटिक सर्कुलेशन किसका पार्ट होता है, सिस्टमैटिक सर्कुलेशन जो टिश्यू के पास जा रहा है ये, और वहीं पे हमारे हार्ट के पास जो हो रहा है ना उसे बोलते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम और अच्छे से आपको बताया भी गया डायग्राम में कि क्या-क्या फंक्शन कर रहे हैं, तो आप वापस से डायग्राम को विजिट कर सकते हैं ताकि आप लोग क्लियरली समझ पाएँ कि सिस्टम कैसे काम कर रहा है। और आपको चाहिए कि अलग से इसी पे वीडियो बनाएं तो वो भी हम आपको पाँच दस मिनट का अलग से वीडियो बना के दे सकते हैं, लेकिन समय इसके लिए ऑलरेडी पचास पचपन मिनट हो चुका है और ये चैप्टर का लास्ट पार्ट है। हमने इसके पहले थर्टीन पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए, ये फोर्टीन पार्ट है। तो गाइस जिन्होंने ये वीडियो के पहले के पार्ट नहीं देखे प्लीज़ जाइए, क्योंकि वो जनरल हेल्थ अवेयरनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी के साथ हमारी biology की फर्स्ट चैप्टर जो बहुत बड़ा चैप्टर था, बिग चैप्टर था, ऐसे एक बहुत बड़ा चैप्टर आपका नर्वस सिस्टम।
वो भी एक अच्छा चैप्टर थी। ये दो चैप्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सो गाइस प्लीज़ वीडियो को बार बार देखिए, अपने दोस्तों में से शेयर करिए और अच्छा लगा तो आप अपना कमेंट और लाइक करके हमें ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and have a great and best day of your life ahead.